हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KNOWLEDGE...TOP चैनल में। दोस्तों ICAR exam की डेट फॉर्म फिलअप की जो कि 10 जनवरी तक थी, आपको पता है दोस्तों वो अब एक्सटेंड हो चुकी है, यानी 20 जनवरी तक आपको फॉर्म फिलअप का मौका मिल चुका है। तो जिन्होंने भी फॉर्म फिलअप नहीं किया है वो अब उनको अच्छा मौका है, 10 दिन का फिर मिल रहा है, तो अच्छे से अपना फॉर्म फिलअप ज़रूर करें। चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि क्या आप एग्ज़ाम अपने टाइम पे होगा कि क्योंकि 20 तारीख तक तो अब डेट बढ़ चुकी है, तो क्या 5 दिन बाद एग्ज़ाम होना पॉसिबल है या नहीं है, तो पूरी जानकारी दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों आपको पता है कि 20 जनवरी तक अब फॉर्म फिलअप होंगे, तो दोस्तों क्या 5 दिन में एग्ज़ाम होगा? तो दोस्तों मेरे हिसाब से तो अब 5 दिन में एग्ज़ाम होना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि दोस्तों एग्ज़ाम इतने जल्दी नहीं होगा, क्योंकि 20 तारीख को फॉर्म बंद हो जाएंगे, उसके बाद फिर 5 दिन में पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होना है, तो इसमें टाइम लग जाएगा। यानी आपको करीबन करीबन अभी 20 से 25 दिन का वक्त और लग सकता है। तो 20 से 25 दिन और ये लगा सकते हैं अब आपका एग्ज़ाम लेने में। तो बिल्कुल अब जितना भी आपको टाइम मिलेगा एग्ज़ाम के लिए दोस्तों, अब पूरी तैयारी में लग जाइए। जिन्होंने भी तैयारी करना स्टार्ट नहीं किया है वो अब पूरी तैयारी में लग जाएं और आपका एग्ज़ाम तो पक्का होगा, भले ही 10 दिन बाद हो, 20 दिन बाद हो, 25 दिन बाद हो, पर एग्ज़ाम तो होना ही होना है। तो दोस्तों आप बिल्कुल अब अपने आप को तैयार कर लीजिए और सभी के लिए जो भी कैंडिडेट्स इस ICAR exam में बैठने वाले हैं, जो पेपर देने वाले हैं, उन सब के लिए मेरी ओर से बेस्ट ऑफ लक। आपका एग्ज़ाम ज़रूर होगा, भले ही 10 दिन बाद हो, 15 दिन बाद हो, लेकिन एग्ज़ाम ज़रूर होगा। लेकिन दोस्तों पच-, करीबन करीबन अगर 20 तारीख तक आपके फॉर्म फिलअप हो जाते हैं तो 5 दिन में पॉसिबिलिटी थोड़ी कम है, हो भी सकता है, लेकिन पॉसिबिलिटी थोड़ा सा कम है। तो आप 10 15 20 दिन और मान के ही चलें, तो कोई बात नहीं दोस्तों, जहां आप इतना रुक गए हैं तो और रुक सकते हैं और अपनी तैयारी को और अच्छे से कर सकते हैं। तो आशा करता हूं आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब दोस्तों ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।